आप जानते हैं जो अभी चुनाओं हमारे उने सारी को हुए हैं इसके अंदर कई तरीके की हमको प्रणाली का सामना करना पड़ा जहां आप देखते हैं सराज विधानसवाश शित्र में नाम आपे पहले में इंडिल्टरी फोसेस का इस्तमाल किया गया और स्पी मोहदे के अ कम से कम 1.500-200 आदमी जो है मदरान केंद्रों में खड़ा था तक पूरे देश भर में इन्होंने उपनियन पोल प्रचार बसार किये गए यह बड़ा संघ्यायन मसला है क्योंकि अगर ऐसा लोगतांत्रिक धांचे को हम बचान ही बाते हैं और कहीं ना कहीं उसका प्रभाव लोगों के उपर प्रचता है तो यह बहुत बड़ा प्रचन जो है मारे लोगतांत्रिक धांचे के उपर लगता है मैं इसकी रिटन कंप्रेट जो है चुनावा यूग को भी करने वाला हूं क्योंकि हमारा जो यह देश है इसकी एक टाक अंडर राके उपर बहुत बड़ा हम देखते हैं यहां पर ऑपीनलों को फूरे देश में चलाना शूरू कर देते हैं और आज आप देखते हैं कि हमारी मशीनों के अंदर भी कई व्यम मशीन खरापाई गई काई भी मशीनों में देरी के कारण बड़ी बड़ी लाइने लगी गई और लोगों को बहुत अविस्विदा हुई और कॉंग्रेस पार्टी के जो हमारे एजेंट थे वो अपने जगा पे नहीं पांच पाई वो सिगनीचर का एक इशू रहा और ये भारती जन्तर पार्टी के साथ ने रहा कॉंग्रेस पार्टी के साथ रहा जहां हमारे एजेंटों को भी अंदर जाने की अनुदी नहीं दी गई तो डी सी मौदर से हमने इसके बारे में चर्चा भी की और उनसे निवेदा भी किया परनतु उनकी तरफ से जो प्रॉपर इंस्ट्रक्शन है वो लोगों तो नहीं पहुँच पाई और बारा एक एक पज़े तक हमारे जो पोलिंग एजेंट है वो बूथ के अंदर नहीं गुच पाई तो यह पड़ा संधीन मस्ला है मैंने हमने कहीं चुनाओ देखे हैं कहीं चुनाओ लड़े हैं और लडवाएं हैं परनतु आज सक हमने ऐसा कहीं नहीं देखा जहां सरकार का इतरा धुरुपयों की किया हो और लोगतंतर प्रनाली पे प्रहार किया है